हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल working thoughts में स्वागत है। आज इस सेशन में झारखंड जीएस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। आज झारखंड के जलप्रपात टॉपिक से कुछ क्वेश्चंस हैं जो आने वाले एग्जाम्स में इम्पोर्टेंट होंगे। पहला क्वेश्चन है कि पलानी जलप्रपात झारखंड के किस ज़िले में स्थित है? तो पलानी जल जलप्रपात कहाँ पर है? ये रामगढ़ ज़िले में पड़ता है, ठीक है। पलानी जलप्रपात कहाँ पड़ता है? रामगढ़ ज़िले में पर, पर, पड़ता है। और ये जो है पतराटू डैम के नज़दीक है, पतराटू डैम के जो है नज़दीक है, ठीक है। तो कहाँ पर है पलानी जलप्रपात? ये रामगढ़ में है। चूँकि ये जो है कुछ झारखंड में जलप्रपात है जो कि नदी के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, क्योंकि वो जो है बरसाती होते हैं, ठीक है। बरसात रहेगा तो वो डैम, वो जलप्रपात जो है चालू रहेगा, बट नदी नहीं रहने पर वो सूख जाता है, ठीक है। तो ये जो जलप्रपात है ये जो है नदी पर डिपेंड नहीं करती है, नदी पर निर्भर नहीं है, ठीक है, निर्भर जो है नहीं है पलानी जलप्रपात। तो पलानी जलप्रपात कहाँ पर है? ये रामगढ़ में है, ठीक है। अब अगर हजारीबाग की बात करेंगे तो हजारीबाग में ज़िले का निर्माण कब हुआ है? 1834 ईस्वी में। चतरा के बारे में बात करेंगे तो चतरा का जो निर्माण हुआ है ये कब हुआ है? ये 1991 में चतरा का निर्माण होता है, ठीक है। इसके अलावा अगर गढ़वा के देखें तो गढ़वा का निर्माण देखिए कब होता है? गढ़वा का भी 1991 में इसका निर्माण होता है, ठीक है, ठीक है। गढ़वा का भी कब? 1991 में। आपको कमेंट करके बताना है कि रामगढ़ जो कि नॉर्थ छोटा नागपुर प्रमंडल में आता है तो इसका निर्माण कब होता है, ठीक है, ये आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं इनमें से कौन सा जलप्रपात धनबाद जिले में है। तो इनमें से धनबाद जिले में कौन सा जलप्रपात है? तो हो जाएगा भटिंडा जलप्रपात। तो भटिंडा जलप्रपात जो है, देखिए क्या है कि ये मान लीजिए ऐसे करके ये हो गया दामोदर नदी यहाँ से बहती है, ठीक है। इसमें आके जो इसकी सहायक नदी है ये कतरी नदी है, कतरी नदी, ठीक है। और इसी कतरी नदी में आकर कौन मिलती है?
ठीक है, तो इस कतरी नदी में दामोदर नदी यहाँ पर मिलता है। अब देखिए तो मिलने के ठीक पहले, ठीक है, कतरी नदी और दामोदर नदी जब मिल रहा है तो उसके ठीक पहले जो है एक वाटरफॉल बनता है। यहाँ पर जब कतरी नदी दामोदर नदी से मिलती है तो उसके ठीक पहले जो है एक वाटरफॉल बनता है। इस वाटरफॉल को क्या बोलते हैं? भटिंडा वाटरफॉल, भटिंडा वाटरफॉल। तो ये कहाँ पर है? मुनिडीह में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? मुनिडीह में, मुनिडीह में, ठीक है, मुनिडीह में। इसलिए इसको जो है दूसरे नाम जो है मुनिडीह वाटरफॉल के नाम से जाना जाता है, मुनिडीह वाटरफॉल के नाम से भी जाना जाता है। अब बताइए ये जो मुनिडीह जगह है ये क्यों फेमस है? ये जो है एक गैस है जिसका नाम है सीबीएम, ठीक है। तो सीबीएम मतलब क्या होता है? कोल बेड मीथेन, ठीक है, कोल बेड मीथेन। ये क्या है? एक टाइप का गैस है और ये जो है कोयला के नीचे से ये गैस निकलता है, ठीक है। तो ये इसके लिए फेमस है मुनिडीह सीबीएम के लिए। अब इसमें देखिए क्या है कि मालूदा जलप्रपात है, तो मालूदा जलप्रपात कहाँ पर है? ये चतरा में है, ठीक है। मालूदा जलप्रपात कहाँ पर है? मालूदा जलप्रपात ये कहाँ पर है? ये चतरा में पड़ता है, ठीक है। और चतरा का निर्माण कब होता है? 1991 में। उसरी जलप्रपात कहाँ पर? उसरी नदी पर है, ठीक है, उसरी नदी पर है। और कहाँ पर? उसरी नदी कहाँ पर है? गिरिडीह में है, ठीक है। तो उसरी नदी कहाँ पर है? ये गिरिडीह में पड़ता है, ठीक है, उसरी नदी पर है। और कहाँ पर ये उसरी पड़ता है? गिरिडीह में। अब बताइए कि गिरिडीह जिले का जो निर्माण होता है ये कब होता है? 1972 में ये जिला का निर्माण होता है। तो उसरी जलप्रपात कहाँ है? गिरिडीह में है। मालूदा जलप्रपात कहाँ है? चतरा में है, ठीक है। तो झारखंड राज्य का सबसे ऊंचा जलप्रपात क्या है? ठीक है, तो जलप्रपात जो है कौन है, कौन सा है? तो झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है ये कौन हो जाएगा? लोधघाघ। इसको बूढ़ा घाघ भी बोलते हैं या फिर इसको क्या बोलते हैं? लोध घाघ, लोध, ओनली लोध जलप्रपात भी के नाम से जाना जाता है। ये जो है झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है।
और ये कहाँ पर है? ये बूढ़ा जलप्रपात है। ये कहाँ पर है? लातेहार में है। लातेहार में 147 मीटर जो है इसकी ऊंचाई है, ठीक है। इसकी ऊंचाई कितना है? 147 मीटर जो है इसकी हाइट है। और ये किस नदी पर है? तो ये किस नदी पर है? ये बूढ़ा नदी पर है, बूढ़ा नदी पर है। जो किसकी सहायक नदी है? ये बूढ़ा नदी है, किसकी सहायक नदी है? ये जो है उत्तरी कोयल की सहायक नदी है, ठीक है। ये उत्तरी कोयल की सहायक नदी है, की सहायक। तो यहाँ पर एक बात याद रखिए, अगर बूढ़ा नदी नहीं रहा तो हम उत्तरी कोयल भी मार सकते हैं, ठीक है। अगर बूढ़ा नदी नहीं रहा तो हम उत्तरी कोयल भी जो है मार सकते हैं, ठीक है, ठीक है। अब इसमें बताइए आप कि जो सेकेंड हाईएस्ट है, सेकेंड हाईएस्ट है ये कितना है? सेकेंड हाईएस्ट जो है ये कितना है? ये तो झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात हो गया। अब दूसरा सबसे ऊंचा जलप्रपात क्या हो गया झारखंड का? झारखंड का जलप्रपात सेकेंड रैंक पे कौन है? हुंडरू फॉल है, हुंडरू वाटरफॉल है, जो कहाँ पर? स्वर्ण रेखा नदी में बनती है, स्वर्ण रेखा नदी में बनती है। और अगर इसका हाइट पूछा जाए तो seven ninety seven point five जो है मीटर है, और फीट में देखें तो 320 फीट है इसकी हाइट। और ये जो है सेकेंड है। स्वर्ण रेखा नदी जो है इसके बारे में क्या है कि स्वर्ण रेखा नदी जो है ये झारखंड की एकमात्र नदी है जो स्वतंत्र रूप से कहाँ पर गिरती है? बंगाल की खाड़ी में गिरती है स्वर्ण रेखा नदी, ठीक है। अब इसमें कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट आप देखते हैं कि देखिए हुंडरू फॉल यही सेकंड हाईएस्ट है और स्वर्ण रेखा और नदी पर है, ठीक है। और इसके जस्ट बाद जो है मिदू फॉल है, मिदू वाटरफॉल है आफ्टर हुंडरू वाटरफॉल, ठीक है। और ये भी मिदू वाटरफॉल भी कहाँ पर है? स्वर्ण रेखा नदी पर है, इसके जस्ट पहले जो है गेतलसूद डैम पड़ता है। इसके जस्ट पहले जो है कौन सा डैम पड़ता है? गेतलसूद डैम, ठीक है। गेतलसूद डैम भी कहाँ पर है? हुंडरू नदी पर है। दसम फॉल, दसम फॉल क्यों? ये क्योंकि ये दस धाराओं से मिलकर बना होता है और ये कहाँ पर है? कांची नदी पर स्थित है, कांची नदी पर है। और जगह कहाँ है? रांची। रांची को हम किस नाम से जानते हैं? झरनों का शहर, ठीक है, सिटी ऑफ वाटरफॉल्स। झरनों के शहर के नाम से किसको जानते हैं? सिटी ऑफ वाटरफॉल्स के नाम से रांची को जानते हैं। ये किस नदी पर है? कांची नदी पर है। कांची नदी पर देखिए एक और वाटरफॉल है, रिमिक्स वाटरफॉल। रिमिक्स वाटरफॉल जो है ये कहाँ पर है? ये भी कांची नदी पर है। तो कांची नदी पर दसम वाटरफॉल भी है, रिमिक्स वाटरफॉल भी है, ठीक है। इसके बाद बूढ़ा घाघ जलप्रपात तो सबसे ऊंचा जलप्रपात हो गया। एक गौतम घाघ जलप्रपात है, ये भी जलप्रपात कहाँ पर है? लातेहार में है, ठीक है। गौतम घाघ जलप्रपात भी कहाँ है? लातेहार में। कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्यों? क्योंकि एक गौतम धारा है और गौतम घाघ बिल्कुल अलग अलग है। गौतम धारा जो है ये जोन्हा वाटरफॉल को बोलते हैं, जोन्हा वाटरफॉल को बोलते हैं। ये कहाँ पर है? रांची में है, ठीक है, जोन्हा वाटरफॉल। और किस नदी पर है? राड़ू नदी पर, राड़ू नदी। और राड़ू नदी और कांची नदी दोनों जो है स्वर्ण रेखा नदी की जो है सहायक नदी है। राड़ू नदी और कांची नदी जो है दोनों स्वर्ण रेखा की जो है सहायक नदी है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा सबसे ऊंचा जलप्रपात बूढ़ा घाघ, और बूढ़ा घाघ को जो लोध घाघ के भी नाम से जानते हैं और लोध जलप्रपात के नाम से भी जानते हैं। राजरप्पा जलप्रपात निम्नलिखित में से किन नदियों के संगम पर स्थित है? तो राजरप्पा जलप्रपात जो है ये कहाँ पर पड़ता है? राजरप्पा जलप्रपात जो है ये कहाँ पर पड़ता है? ये रामगढ़ में पड़ता है, ठीक है, रामगढ़ में पड़ता है राजरप्पा जलप्रपात। और ये जो है दामोदर और भैरवी नदी के संगम पर है। भैरवी नदी को दूसरा जो है भेड़ा नदी के नाम से ही जाना जाता है, ठीक है। यहीं पर जो है इसी नदी के किनारे जो है छिन्न मस्तिका का मंदिर है, छिन्न मस्तिका का मंदिर शक्तिपीठ है ये छिन्न मस्तिका मंदिर। इसको जो है वन दुर्गा मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, वन दुर्गा मंदिर भी कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि ये पहले जो है जंगलों से घिरा हुआ करता था, इसलिए इसको छिन्नमस्तिका वन दुर्गा मंदिर के नाम से भी जाना जाता है।
बराकर नदी का उद्गम कहाँ से होता है? ये हजारीबाग से होता है, ठीक है। देखिए मुहाना हो गया, मुहाने भी नदी है और मुहाना नदी का जो उद्गम होता है, ओरिजिन होता है, ये कहाँ होता है? ये भी हजारीबाग से होता है। और निरंजना में जो है ये कहाँ से होता है? चतरा से इसका उद्गम होता है, ठीक है। और इन दोनों में भी मुहाना नदी पर भी एक वाटरफॉल है और निरंजना में भी क्या है, एक वाटरफॉल है, ठीक है। तो आपको बताना है कि इस मुहाना नदी पर, मुहाने नदी पर कौन सा वाटरफॉल है, मुहाने नदी पर कौन सा वाटरफॉल है, या आप कमेंट कीजिए कि मुहाने नदी पर कौन सा वाटरफॉल है। मुहाने नदी पर कौन सा वाटरफॉल है? तो मुहाने नदी पर कौन सा वाटरफॉल है? अब देखिए एक बात यहाँ रखिए कि ये जो मुहाना नदी है और ये निरंजना नदी है, ये दोनों जो है मिलकर एक दूसरे नदी का निर्माण करता है, जिसको क्या बोलते हैं? फल, फल्गु नदी, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? फल्गु नदी, फल्गु नदी, ठीक है। तो निरंजना नदी पर एक क्या है? बिचकलिया वाटरफॉल। बिचकलिया वाटरफॉल कहाँ पर है? ये निरंजना नदी पर है, ठीक है। इस नदी पर कौन सा है? बिचकलिया वाटरफॉल, बिचकलिया वाटरफॉल। तो बिचकलिया वाटरफॉल कहाँ पे है? ये निरंजना नदी पर है। कहाँ पर? चतरा में, ठीक है। और मुहाना नदी में भी एक वाटरफॉल है, यहाँ पर कौन सा वाटरफॉल है? इसको आप कमेंट कीजिए, मुहाने पर कौन सा वाटरफॉल है।
बोकारो जलप्रपात किस जिले में स्थित है? तो बोकारो जलप्रपात नाम से आप बोकारो ही होगा, लेकिन ये गलत हो जाएगा, ध्यान रखिए। बोकारो जलप्रपात बोकारो में नहीं है, ये कहाँ पर है? हजारीबाग में स्थित है। बोकारो जलप्रपात कहाँ पर है? हजारीबाग में स्थित है, ठीक है। तो बोकारो जलप्रपात देखिए ये क्या है? ये दामोदर नदी है, ठीक है, दामोदर नदी है। ये कौन सा नदी है? कोनार नदी है। ये कौन सा नदी है? कोनार नदी है, ठीक। और यहाँ पर कौन सा है? यहाँ पर एक आपका यहाँ पर यानी कि दामोदर में जस्ट मिलने से पहले जो है एक यहाँ पर वाटरफॉल है, जिसको क्या कौन सा वाटरफॉल बोलते हैं? भटिंडा वाटरफॉल बोलते हैं, ठीक है। ये मालूडी मुनिडी वाटरफॉल या भटिंडा वाटरफॉल यहाँ हो गया, ठीक है। अब <clears throat> देखिए एक नदी इधर से आके मिलती है, इसको क्या बोलते हैं? कोनार में ही मिलती है, तो इसको बोलते हैं बोकारो नदी। इसको क्या बोलते हैं? बोकारो नदी, बोकारो नदी। और ये जो है जिला तो है हजारीबाग, लेकिन नदी कौन सी है? बोकारो नदी है, बोकारो नदी, ठीक है। बोकारो जलप्रपात बोकारो नदी में बनती है, लेकिन ये किस जिला में? हजारीबाग में है। तो बोकारो नदी जो है कोनार नदी की सहायक नदी है, और दोनों आकर जो ये मुख्य मिलकर कोनार नदी और बोकारो नदी मिलने के बाद जो है दामोदर में ये मिलती है, ठीक है। तो इसी के नज़दीक में, मतलब इसी नदी के किनारे जो है एक थर्मल पावर स्टेशन है, BTPS, ठीक है, यानी कि बोकारो थर्मल पावर स्टेशन जो है किसी बोकारो नदी के किनारे ही स्थित है, ठीक है। अब देखिए कोडरमा में कौन सा स्थित है? पेट्रो जलप्रपात। पेट्रो जलप्रपात कहाँ पे है? कोडरमा में स्थित है, सतगावां के पास, सतगावां के पास, ठीक है। पेट्रो जलप्रपात हो गया। बोकारो में कौन सा स्थित है? धनबाद में कौन सा स्थित है? धनबाद में हो गया यही आपका भटिंडा वाटरफॉल, ठीक है। अब देखिए कोडरमा की अगर बात करेंगे तो कोडरमा जो है कब, कोडरमा जिले का निर्माण कब हुआ था, ये आप कमेंट करके बताइए। कोडरमा जिले का निर्माण कब हुआ था? कोडरमा जिले का निर्माण कब हुआ था? कोडरमा जिले का निर्माण कब हुआ था? कोडरमा में जो है यहाँ पर अबरक पाया जाता है, ठीक है, इसलिए इसको अबरक मतलब अबरक की नगरी भी बोलते हैं, अबरक नगरी भी इसको कहा जाता है। और कोडरमा जो है अगर बोला जाए तो कहाँ पर है? नॉर्थ छोटा नागपुर में है, ठीक है। कोडरमा कहाँ पर है? नॉर्थ छोटा नागपुर है। और ये जो है इसका कब हुआ था?
1994 में, 10 अप्रैल 1994 में जो है ये जिले का निर्माण हुआ था। कब? 10 अप्रैल 1994 में जो है जिले का निर्माण हुआ था कोडरमा का। अब बताइए इसी में कि धनबाद जिले का निर्माण कब हुआ था? ठीक है, धनबाद जिला भी जो है ये उत्तरी छोटा नागपुर में ही है। धनबाद जिला कहाँ पर है? उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल में है। और इस जिले का निर्माण जो है कब हुआ था? 1996 में। 1996 में जो है इस जिले का निर्माण हुआ था 1996 में। और अगर हम बोकारो की बात करेंगे तो बोकारो का 1991 में इसका निर्माण हुआ था। 1991 में जो है इसका निर्माण हुआ था। और हजारीबाग के बारे में बात करेंगे तो 1834 में जो है इसका निर्माण हुआ था। ठीक है, बोकारो का 1991, धनबाद में 1996 हो गया और कोडरमा का 1994 में निर्माण हुआ था। इनमें से कौन सा जलप्रपात देवघर जिले में है? ठीक है, देवघर जिला में एक आता है मधुपुर। ठीक है, तो मधुपुर में जो है कौन सा है? बकुलिया, बिचकिलिया नहीं है। बिचकिलिया कहाँ पर है? चतरा में है। यह है बकुलिया वाटरफॉल। तो बकुलिया वाटरफॉल कहाँ पर है? देवघर जिले के मधुपुर में स्थित है। ये गुरु सिंधु हो गया या सुकलदारी हो गया, दोनों जो है कान्हर नदी पर स्थित है। कहाँ पर है? कान्हर नदी पर स्थित है। और ये कहाँ है? कहाँ पर? कान्हर नदी में स्थित है। और ये कहाँ पर है? गढ़वा जिले में है। गुरु सिंधु हो गया या फिर सुखलदारी हो गया, दोनों जो है गढ़वा जिले में स्थित है। ठीक है, अब आपको बताना है कि गढ़वा जिले का निर्माण कब हुआ था। गढ़वा जिला जो है पलामू प्रमंडल में आता है। इस जिले का निर्माण जो है ये कब हुआ था? जब चतरा का निर्माण हुआ था। ठीक है, तो कब स्टार्ट? 1991 में इसका निर्माण हुआ था। ठीक है, गढ़वा जिले, गढ़वा अगर बात करें या फिर चतरा का बात करें तो इन दोनों का जिले का निर्माण जो है 1991 में हुआ था। ठीक है, और इसके साथ ही जो है बोकारो का भी 1991 में, बोकारो, बोकारो हो गया, गढ़वा हो गया, चतरा हो गया, इन सभी का जिले का निर्माण कब हुआ? 1991 में जो है इसका जिले का निर्माण होता है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट आते हैं कहाँ।
ठीक है, तो बोकारो हो गया, चतरा हो गया, गढ़वा का निर्माण जो है 1991 में। हेसातू जलप्रपात कहाँ पर है? हेसातू जलप्रपात जो है ये कहाँ पर है? तो हेसातू जलप्रपात जो है और गुंगा जाग ये भी कहाँ है? गढ़वा में है। हेसातू भी कहाँ है? गढ़वा में है। और इसके साथ ही एक और याद रखिए गुंगा झाग, तो गुंगा झाग जो है ये भी कहाँ है? गढ़वा में है। ठीक है, तो गढ़वा पे यहाँ पर देखिए गुरु सिंधु हो गया गढ़वा में, सुकलदारी हो गया गढ़वा में, हेसातू वाटरफॉल भी गढ़वा में, और गुंगा जाग इसके साथ ही याद रखिए कहाँ है आपका? यहाँ पर है, गढ़वा में है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं कि जलप्रपात एवं संबंधित जिला कौन सा है, कौन सा जलप्रपात किस जिले में सही नहीं है, ये हमको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर देखिए दसम जलप्रपात, ठीक है, तो दसम वाटरफॉल जो है दस धाराओं से मिलकर बना है और किस नदी पर है ये? कांची नदी पर है। कांची नदी किस नदी की सहायक नदी है? स्वर्णरेखा नदी की सहायक नदी है। तो ये कहाँ पर है दसम वाटरफॉल? ये रांची में। ये तो बिल्कुल क्या है, सही है। अब देखिए कांची नदी में और एक वाटरफॉल है जिसको क्या बोलते हैं, रिमिक्स वाटरफॉल बोलते हैं, ये भी कांची नदी पर है। ठीक है, सुगा काटा वाटरफॉल, तो सुगा काटा वाटरफॉल कहाँ पर है? ये सिमडेगा में स्थित है। तो सुगा काटा वाटरफॉल बिल्कुल कहीं कहाँ पर है? सिमडेगा में स्थित है। और सिमडेगा अगर याद है तो ये क्या है कि 30 अप्रैल 2001 में जो है इसका क्या हुआ था, 30 अप्रैल 2001 में जो है इस जिले का निर्माण हुआ था। अब बताइए कि 4 अप्रैल 2001 में किस जिले का निर्माण हुआ था? 4 अप्रैल 2001 में किस जिले का निर्माण हुआ था? ठीक है, 4 अप्रैल 2001 में किस जिले का निर्माण हुआ था, आप कमेंट कीजिए। तो ये 4 अप्रैल 2001 में किस जिले का निर्माण किया गया था? ठीक है, सिमडेगा का निर्माण कब हुआ था? 30 अप्रैल 2001 को। अच्छा, लातेहार का निर्माण आप बताइए कब हुआ था? लातेहार का निर्माण हुआ था 4 जुलाई, कब हुआ था? 4 जुलाई 2001 का हुआ था ना। लातेहार कहाँ पर है? लातेहार जो है ये पलामू प्रमंडल में पड़ता है। ठीक है, पलामू प्रमंडल में पड़ता है। तो ये कब हुआ था? लातेहार में।
ठीक है, तो इन दोनों याद रखना है। सुकाकाटा जलप्रपात कहाँ है? सिमडेगा में है। सदनी घाघ जलप्रपात, तो सदनी घाघ जलप्रपात कहाँ पर है? सदनी घाघ जो है ये गुमला में पड़ता है, ये भी क्या है? सही है। सदनी घाघ कहाँ पर है? गुमला में। और गुमला, गुमला जिला कहाँ पर पड़ता है? गुमला जिला, गुमला जिला किस प्रमंडल का हिस्सा है? अगर गुमला जिला के बारे में बात करेंगे तो ये किस प्रमंडल का हिस्सा है? आपको कमेंट कीजिए कि गुमला जिला किस प्रमंडल का हिस्सा है। ये जो है दक्षिणी छोटा नागपुर का हिस्सा है। और ये जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? 1983 में। ठीक है, इसका कब हुआ था? 1983 में इसका निर्माण किया गया था। ठीक है, 18 मई 1983 में गुमला जिला बना था, 1983 में। देखिए गुमला कब बना था? 1983 में बना था गुमला जिला। और इसके साथ ही और एक याद रखिए, 1983 में क्या हो गया? गुमला हो गया। इसके साथ भी जो है गोड्डा जिला का भी निर्माण कब हुआ था? 1983 में हुआ था गोड्डा जिला का निर्माण। ठीक है, ये 1983 में हुआ था। अब देखिए यहाँ पर क्या है, भटिंडा वाटरफॉल, ये क्या हो गया? गलत हो गया, क्योंकि भटिंडा वाटरफॉल लातेहार में नहीं है, ये कहाँ है? धनबाद जिले में पड़ता है, धनबाद जिले में पड़ता है। ठीक है, धनबाद कहाँ पर पड़ता है? ये नॉर्थ छोटा नागपुर में पड़ता है। तो भटिंडा वाटरफॉल को जो है मुनिडी वाटरफॉल के नाम से जाना जाता है। और किस नदी पर है? ये कतरी नदी पर है। और कतरी नदी किसकी सहायक नदी है? दामोदर की सहायक नदी है। ठीक है, आपको कमेंट कीजिए। अभी हमने बताया कि धनबाद जिले का जो निर्माण है, ये धनबाद जिला जो है ये क्या है? ठीक है, धनबाद जिला जो है ये कब बना था? धनबाद जिला, धनबाद जिला जो है ये कब? 56 में बना था, 1956 में धनबाद जिला बना था। ठीक है, धनबाद जिला कब बना था? 1956 में जो है धनबाद जिले का निर्माण हुआ था। जोन्हा वाटरफॉल को यानी कि जोन्हा जलप्रपात को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो जोन्हा वाटरफॉल जो है इसको गौतम धारा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, गौतम धारा के नाम से जोन्हा वाटरफॉल को जाना जाता है। और ये जो है किस नदी पर है? राड़ू नदी पर है। ठीक है, राड़ू नदी पर है, जो किसकी? स्वर्ण रेखा की सहायक नदी है।
की जो है सहायक नदी है। देखिए इसमें जो है राड़ू नदी पर और एक वाटरफॉल है जिसका नाम क्या है? सीता वाटरफॉल। ठीक है, सीता वाटरफॉल कहाँ पर है? ये भी राड़ू नदी में स्थित है। देखिए गौतम बुद्ध तो नहीं होगा, गौतम घाघ एक हो सकता है, गौतम बुद्ध जलप्रपात नाम से कुछ नहीं है, गौतमी जलप्रपात नहीं है, गौतम घाघ जलप्रपात है जो कहाँ पर है? लातेहार में है। ठीक है, गौतम घाघ जलप्रपात कहाँ पर है? ये लातेहार में है। ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि जलप्रपात एवं संबंधित नदी का कौन सा विकल्प गलत है। गौतम घाघ किस बूढ़ा नदी पर है? ये क्या है? गौतम घाघ जो है ये बूढ़ा नदी पर है। ठीक है, ये सही है। अब देखिए गौतम घाघ, तो गौतम घाघ जो है बूढ़ा नदी पर है, ये कहाँ है? बिल्कुल सही है। और कहाँ पर पड़ता है गौतम घाघ? ये लातेहार में करता है। गौतम घाघ और गौतम धारा में कंफ्यूजन नहीं होता है। गौतम घाघ जो है लातेहार में पड़ता है और किस नदी पर है? बूढ़ा नदी पर है। लेकिन गौतम धारा जो है ये जोना वाटरफॉल का दूसरा नाम है और ये कहाँ पर है? रांची में है और राड़ू नदी पर है। ठीक है, नेक्स्ट क्या हो गया? बिचकिलिया। ठीक है, बिचकिलिया निरंजना नदी पर है, ये भी बिल्कुल सही है, ये भी सही है। और ये कहाँ पर है? निरंजना नदी चतरा से निकलती है। ठीक है, और ये बिचकलिया वाटरफॉल जो है कहाँ पर है? निरंजना नदी पर है। कंफ्यूजन यहाँ नहीं होना चाहिए। फिर से बिचकलिया और बकुलिया बिल्कुल अलग है। बिचकलिया निरंजना नदी पर है और चतरा जिला में है, लेकिन बकुलिया देवघर जिला में है और एग्जैक्ट अगर बोलें तो कहाँ पर है? मधुपुर में है। ठीक है, सीता वाटरफॉल, सीता वाटरफॉल किस नदी में है? राड़ू नदी में, जहाँ पर जोना वाटरफॉल है। ठीक है, फिर यहाँ पर देखिए गुरु सिंधु जलप्रपात, क्या ये कांची नदी पर है? नहीं, ये विकल्प क्या हो गया? गलत हो गया। गुरु सिंधु जलप्रपात कांची नदी पर नहीं है। गुरु सिंधु जलप्रपात जो है ये कान्हा नदी पर है और कहाँ पर है? गढ़वा में है। ठीक है, गुरु सिंधु जलप्रपात जो है ये किस नदी पर है? कान्हर नदी पर है। कान्हर नदी हो गया। इसके साथ ही जो है कहाँ पर है ये? गुरु सिंधु जलप्रपात गढ़वा में है। ठीक है, और इसके साथ ही और गुरु सिंधु हो गया। सुखलधारी भी कहाँ है? सुखलधारी सुखलधारी वाटरफॉल भी का है, ये भी गढ़वा में है, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा हम आते हैं कि <clears throat> जैसे ये स्वर्ण रेखा नदी है, स्वर्ण रेखा नदी है, ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि इस तरह करके इधर से जो है ये राड़ू नदी है और कांची नदी है, दोनों क्या पैरेलली जाती है, दोनों जो है कांची पैरेलली जाती है। इसमें जोना वाटरफॉल है, जोना वाटरफॉल है, सीता वाटरफॉल है, इसी में जो है क्या है कि दसम वाटरफॉल है, ठीक है, रिमिक्स वाटरफॉल है, ठीक है। और ये दोनों जो आता है बिल्कुल, ठीक है, ये दोनों जो है कहाँ पर, एक झारखंड हो गया और वेस्ट बंगाल के बॉर्डर में जो है कहाँ पर, मूरी के पास मिलता है, मूरी के पास इन दोनों नदी का जो है मिलन होता है, कहाँ पर, मूरी के पास, ठीक है। और किससे, किस नदी से होता है इन दोनों नदी का उद्गम, स्वर्ण रेखा नदी से, स्वर्ण रेखा नदी से जो है मूरी के पास राड़ू नदी और कांची नदी का जो है मिलन होता है। लगता है एक ही जगह में, लेकिन दोनों जो है राड़ू नदी और कांची नदी अलग-अलग जगह पर जो है मिलती है, लेकिन लगभग वो जो है दोनों एरिया कहाँ पर है, मूरी के पास ही है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर गलत इसमें चुनने को कह रहा है, तो गलत कौन सा है, गुरु सिंधु जलप्रपात है। ये कहाँ पर, गढ़वा जिले में है और कानर नदी पे है। अब देखिए नेक्स्ट क्या है कि लोध घाघ जलप्रपात की ऊंचाई कितना है। लोध घाघ को जो है बूढ़ा घाघ बोलते हैं, ठीक है। लोध घाघ को जो है अन्य किस नाम से अगर उपनाम इसका बोले तो क्या है, एक तो बूढ़ा घाघ है, ठीक है, फिर क्या है लोध घाघ है, फिर क्या है लोध है, जलप्रपात है, सभी एक ही है। और ये कहाँ पर है, बूढ़ा नदी पर स्थित है, बूढ़ा नदी पर स्थित है, जो नॉर्थ कोयल की जो है सहायक नदी है। तो अगर फिर से कि अगर बूढ़ा नदी ऑप्शन में ना रहे तो हम नॉर्थ कोयल मान सकते हैं, ठीक है। और बूढ़ा नदी अगर रहेगा तो बूढ़ा नदी को फर्स्ट प्रेफरेंस देंगे। और कहाँ पर है, लातेहार में है। कहाँ पर, लातेहार में है। ये जो है झारखंड का सबसे ऊंचा, झारखंड का जो है सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है, सबसे ऊंचा वाटरफॉल है, ठीक है। और सेकंड में जो है ये क्या है, हुंडरू जलप्रपात, हुंडरू वाटरफॉल। अगर हाइट पूछा जाए तो इसका हाइट, हुंडरू वाटरफॉल का जो हाइट है वो कितना है, संतानवे पॉइंट पाँच मीटर, और फिट में अगर पूछा है 320 फीट होता है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन में क्या क्या कहा गया है कि लोध जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है, तो 143 मीटर जो है झारखंड का सबसे हाईएस्ट वाटरफॉल कितना का है, 143 मीटर में, ये एग्जैक्ट है 143 मीटर, ठीक है। नेक्स्ट जो है इनमें से कौन सा जलप्रपात खूंटी जिले में स्थित है, तो खूंटी जिले में जो वाटरफॉल स्थित है ये क्या है, एक तो पंचघाघ हो गया, ठीक है, पंचघाघ कहाँ पर हो गया, खूंटी में हो गया, ठीक है, खूंटी में हो गया पंचघाघ। उसके बाद क्या हो गया, पेरवा घाघ भी खूंटी में हो गया, उलुंग भी कहाँ हो गया, खूंटी में। तो ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, करेक्ट होगा। खूंटी में जो है पंचघाघ भी है, ये पेरवा घाघ भी है और उलुंग जलप्रपात भी कहाँ है, ये सभी जो है खूंटी में स्थित है। इसके अलावा पंचघाघ जो है किस नदी पर स्थित है, याद रखना है कि ये जो है बनाई नदी पर स्थित है। पंचघाघ खूंटी में है लेकिन कहाँ पर है, बनाई नदी पर स्थित है, ठीक है। पेरवा घाघ जो है ये तोरपा प्रखंड में आता है, तोरपा प्रखंड में है। इसके साथ ही तोरपा प्रखंड में और एक वाटरफॉल है जिसको क्या बोलते हैं, लवाघाघ वाटरफॉल, लवाघाघ वाटरफॉल। तो लवाघाघ या पेरवा घाघ, लवाघाघ और पेरवा घाघ दोनों कहाँ पर है, खूंटी में है और तोरपा प्रखंड में स्थित है। अब देखिए उलुंग वाटरफॉल ये कहाँ पर है, उलुंग जलप्रपात जो है खूंटी जिला में स्थित है और ये जो है साउथ कोयल, दक्षिणी कोयल नदी पे है, ठीक है, दक्षिणी कोयल नदी पे है, ठीक है, कहाँ पे है, दक्षिणी कोयल नदी पर है। उलुंग जलप्रपात कहाँ पे पड़ता है ये उलुंग जलप्रपात, ठीक है, साउथ कोयल नदी पर पड़ता है।
ठीक है, ये हो गया उलुंग जलप्रपात। इसके अलावा जो है यहाँ पर और कौन सा वाटरफॉल है? रानी वाटरफॉल है, रानी वाटरफॉल है। रानी वाटरफॉल भी कहाँ है? ये भी खूंटी में स्थित है। इसके अलावा पंगुरा वाटरफॉल, पंगुरा वाटरफॉल ये भी कहाँ है? रानी वाटरफॉल हो गया, पंगुरा वाटरफॉल हो गया, फिर पंचघाघ वाटरफॉल हो गया, पेरवा घाघ, लवा घाघ, उलुंग जलप्रपात, ये सभी जो है खूंटी में है। ठीक है, तो इसमें करेक्ट आंसर चुना जाए तो सभी हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए खूंटी जिले का निर्माण कब होता है? तो 12 सितंबर जो है 2007 में क्या है, खूंटी जिले का निर्माण होता है। इसी तरह रामगढ़ का भी जो निर्माण होता है, रामगढ़ जिले का, ये भी 12 सितंबर जो है 2007 को रामगढ़ जिले का जो है निर्माण होता है। कब? रामगढ़ जिला कहाँ पर पड़ता है? ये नॉर्थ छोटा नागपुर में पड़ता है और इसका 12 सितंबर 2007 में जो है इस जिले का निर्माण होता है। इनमें से कौन सा जलप्रपात लातेहार जिला में है? तो लातेहार जिला अगर याद है तो कब इसका निर्माण होता है लातेहार जिला का? तो लातेहार जिला का जो निर्माण होता है ये 4 अप्रैल 2001 को होता है। ठीक है, और इसके साथ ही जो है किसका, इसके साथ ही है लातेहार अगर याद है तो सिमडेगा भी याद रहना चाहिए, सिमडेगा ये भी 30 अप्रैल जो है 2001 को जो है इसका नाम है। अब आपको बताना है कि 26 अप्रैल 2001 को किस जिले का निर्माण होता है, कमेंट पे ज़रूर बताइए। तो यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि कौन सा जिला <clears throat> जी, आ, कौन सा जलप्रपात लातेहार जिला में हुंडरू जलप्रपात जो कि झारखंड का सेकेंड हाईएस्ट जलप्रपात है और ये कहाँ पर है? रांची में स्थित है, स्वर्ण रेखा नदी पर। ठीक है, किस नदी पर? स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है। ठीक है, पंचघाघ जलप्रपात, तो पंचघाघ जलप्रपात जो है ये कहाँ पर? बनाई नदी पर है। ठीक है, बनाई नदी पर है और कहाँ पर पड़ता है? खूंटी में पड़ता है। खूंटी जिले का निर्माण कब होता है? 12 सितंबर 2001 को। इसके साथ ही रामगढ़ जिले का भी निर्माण है, सॉरी 2007 को, और रामगढ़ जिले का भी निर्माण होता है 12 सितंबर 2007 को। मिर्चैया जलप्रपात कहाँ है? ये जो मिर्चैया जलप्रपात है ये कहाँ पर पड़ता है? तो मिर्चैया जलप्रपात जो है ये कहाँ पर पड़ता है? ये लातेहार में पड़ता है, बेतला नेशनल पार्क के बगल में। ठीक है, ये कहाँ पर पड़ता है? मिर्चैया जलप्रपात, तो ये भी लातेहार में पड़ता है और बेतला National park, national park, ठीक है, इसके नियर में है, नज़दीक में। और ये जो है किस नदी पर है? मिर्चैया नदी पर। मिर्चैया वाटरफॉल जो है मिर्चैया नदी पर है। और मिर्चैया नदी जो है ये किसकी सहायक नदी है? ये नॉर्थ कोयल की सहायक नदी है, नॉर्थ कोयल की सहायक नदी है, ठीक है, मिर्चैया वाटरफॉल, ठीक है। तो कहाँ पर है? लातेहार में है। अब नेक्स्ट हो गया कि पारस डी वाटरफॉल, तो पारस डी वाटरफॉल कहाँ पर है? ये गढ़वा में स्थित है। पारस डी वाटरफॉल कहाँ पर है? ये गढ़वा में स्थित है। और ये जो है पारस, ये पारस नदी और पंडा नदी के संगम पर स्थित है, प्लस पंडा नदी, ठीक है, के संगम पर स्थित है ये पारस डी जलप्रपात। तो और कहाँ पे है? ये गढ़वा में है। देखिए एक है पातम डाटम, ठीक है, इसको भी याद रखिए, पातम डाटम। ये पातम डाटम कहाँ पर है? ये भी लातेहार में है। ये वाटरफॉल है पातम डाटम, ये भी कहाँ है? लातेहार में है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लातेहार जिला में कौन सा है? तो इन चारों ऑप्शन में जो लातेहार जिला में है ये कौन सा है? मिर्चैया वाटरफॉल, ठीक है। इनमें से कौन सा जलप्रपात पलामू जिला में है? तो पलामू जिला में कौन सा है? घाघरा कुंड वाटरफॉल। ये कहाँ पर पड़ता है? ये पलामू जिले में घाघरा कुंड वाटरफॉल पड़ता है, ठीक है। और किस नदी पर पड़ता है? बड़की नदी पर पड़ता है, बड़की नदी इसका नाम है, ठीक है। घाघरा कुंड वाटरफॉल, और कहाँ पर, जगह की बात बोले तो हुसैनाबाद, हुसैनाबाद। तो पलामू में जो है एक सीमेंट फैक्ट्री भी है, जपला सीमेंट फैक्ट्री। तो जपला सीमेंट की फैक्ट्री कहाँ पर है? ये भी हुसैनाबाद में ही पड़ता है। तो घाघरा कुंड जलप्रपात और जपला जो है सीमेंट फैक्ट्री दोनों एक ही जगह पर स्थित है, हुसैनाबाद में। और किस नदी पर है? बड़की नदी पर है घाघरा कुंड जलप्रपात। इसके अलावा जो है इस पलामू जिला में जो है देमू वाटरफॉल है। क्या है? देमू वाटरफॉल। फिर घाघरा कुंड वाटरफॉल ये कहाँ है? ये भी है, ठीक है। फिर देमू वाटरफॉल भी कहाँ है? ये ये भी जो है किस नदी पर है देमू वाटरफॉल? ये है पौड़ी नदी पर, पौड़ी नदी, ठीक है, पौड़ी नदी पर है। नेक्स्ट क्या हो गया? घाघरी वाटरफॉल। तो घघारी वाटरफॉल क्या है? एक घाघरी वाटरफॉल भी है, घघारी वाटरफॉल भी। ये क्या है? घघारी वाटरफॉल। तो घघारी वाटरफॉल जो है ये क्या है?
रांची में है। घघरी वाटरफॉल, घघरी वाटरफॉल जो है रांची में है, जामुनी नदी पर है, जामुनी या जमुनी नदी पर है, ठीक है। घघरी वाटरफॉल क्या है? जमुनी नदी पर है। तो इसमें पूछ रहा है पलामू जिला में, तो घाघरा कुंड भी है पलामू जिला में और देमू वाटरफॉल भी है पलामू जिला में। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो इसमें देखिए कंफ्यूजन नहीं करना है, एक घघरी है, एक, एक क्या है घघार, घघारी है, एक घाघरी है, ठीक है। ये क्या है? घघरी है, और एक क्या है? एक घाघरी है, ठीक है, और एक क्या है, ठीक है, घाघरा कुंड तो पता ही चल गया, ये बड़की नदी पर है, हुसैनाबाद पलामू पड़ता है। तो घघारी और घाघरी, तो घघरी जो है ये कहाँ पर हो गया? ये रांची में हो गया। और किस नदी पर है? जमुनी नदी या जामुनी नदी, ठीक है, जामुनी रिवर पे है। अब घाघरी जो हो गया ये कहाँ पर है? लातेहार में है। घाघरी नदी कहाँ पर है? लातेहार में है। और ये कहाँ पर है? बूढ़ा नदी में है, बूढ़ा नदी में है, जो कि उत्तरी कोयल की सहायक नदी है। तो ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर जो है डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ए और बी दोनों में जो है पलामू जिला में स्थित है। तमासीन जलप्रपात जो है किस नदी पर स्थित है? तो तमासीन जलप्रपात जो है कहाँ पर स्थित है? तमासीन जलप्रपात जो है ये मुहाने नदी पर स्थित है, ठीक है। तमासीन जलप्रपात कहाँ है? मुहाने नदी में स्थित है। किस नदी पर स्थित है तमासीन? ये हो गया मुहाने, ठीक है। तमासीन वाटरफॉल जो कहाँ है? चतरा में है। ये देखिए ये क्या हो गया? ये फल्गु रिवर हो गया, ठीक है, ये बिहार में जाके मिलता है, ठीक है। और ये क्या हो गया? निरंजना। और यहाँ पर बिचकिलिया वाटरफॉल है, बिचकिलिया वाटरफॉल ये किस नदी पर? बिचकिलिया वाटरफॉल निरंजना पे, जो कि कहाँ से? चतरा से निकलता है। और एक हजारीबाग से निकलता है, कौन सा नदी? ये हो गया मुहाने नदी। और यहाँ पर जो है तमासीन जलप्रपात है, तमासीन वाटरफॉल है, ये भी कहाँ पर है? चतरा में है, ठीक है। तो तमासीन वाटर जलप्रपात कहाँ पर है? ये इस नदी पर है, मुहाने नदी पर। ये जो है शंख नदी पर कौन सा जलप्रपात है? शंख नदी में कौन सा जलप्रपात है? शंख नदी कहाँ है? गुमला में है। और ये जो सदनी घाघ है, सदनी घाघ है, ये कहाँ पर है? ये शंख नदी पे पड़ता है। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। देखिए चतरा की बात हुई है तो चतरा में और कौन कौन से इंपॉर्टेंट वाटरफॉल हैं? एक तो गोवा वाटरफॉल हो गया, ठीक है, एक हो गया केरी द वाटरफॉल हो गया, केरी द वाटरफॉल हो गया। इसके अलावा जो है ये सुमेर डुमेर जो है, सुमेर डुमेर वाटरफॉल भी है। ये कहाँ हो गया? सुमेर डुमेर वाटरफॉल, ये भी चतरा में है। एक खैरवा बंदारू वाटरफॉल भी है, बोरी बरियो वाटरफॉल भी है, मालूदा वाटरफॉल भी है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, मालूदा वाटरफॉल भी है, ठीक है। तो ये सभी जो है कहाँ पर है? वहाँ चतरा में स्थित है, लेकिन मोहाने नदी पर तमासीन वाटरफॉल है, ठीक है। और फिफ्टींथ क्वेश्चन है और अंतिम क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा जलप्रपात कोडरमा जिले में है? तो कोडरमा जिले में जो है कौन सा, ये क्वेश्चन रॉन्ग हो गया। देखिए ये नदी पूछ रहा है तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जिला पूछ रहा है, ठीक है। तो कोडरमा जो है आपको याद रखना है कि पेट्रो जलप्रपात है। पेट्रो जलप्रपात कहाँ पर है? कोडरमा में है, सतगावां के पास, ठीक है, सतगावां के पास है, ठीक है, सतगावां के पास है। कौन सा? कोडरमा में है। और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट देखते हैं कि लावा पानी जलप्रपात कहाँ पर है? लावा पानी वाटरफॉल ये कहाँ पर है? ये लोहरदगा में है। लावा पानी वाटरफॉल कहाँ है? लोहरदगा है, ठीक है, लोहरदगा में है। केकरंग वाटरफॉल कहाँ है? ये भी जो है लोहरदगा में है। धारागिरी अगर पूछा जाए धारागिरी वाटर का फॉल कहाँ पे है? ये है कहाँ पर? पूर्वी सिंहभूम में, पूर्वी सिंहभूम में धारागिरी। मोती वाटरफॉल कहाँ पे है? ये साहेबगंज में है, अजय नदी में, ठीक है। मोती वाटरफॉल कहाँ है? ये साहेबगंज में है। फिर पेरवा घाट कहाँ पर है? बताइए आप, पेरवा घाट कहाँ पर है? ये तोरपा प्रखंड के खूंटी में स्थित है, खूंटी में, जहाँ पर सदनी घाघ, जहाँ पर जो है पंच घाघ है, वहीं पर पेरवा घाघ भी स्थित है। तो ये जो है 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। नेक्स्ट जो है कल के सेशन में भी जो है ये जलप्रपात से ही रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे। तो ये 15 क्वेश्चन कैसा लगा आपको कमेंट ज़रूर कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching working thoughts.